जय हिंद साथियों। 21 अप्रैल 2024 जिस दिन आप युद्ध के मैदान में होंगे, और मुझे पूरी उम्मीद है कि उस युद्ध के लिए आपने प्रॉपर स्ट्रैटेजी बना ली होगी। अगर अभी भी आपने प्रॉपर स्ट्रैटेजी तैयार नहीं की है तो आ, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देख करके एक अपनी स्ट्रैटेजी डेवलप कर लें कि आपको किस तरीके से पेपर को अटेम्प्ट करना है, किस क्वेश्चन को छोड़ना है, किस तरह के क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना है, कौन सा वीक जोन है, कौन सा स्ट्रॉन्ग जोन है। तो दोस्तों, आपको याद होगा कि हमारी PYQ and MCQ series चल रही है यूट्यूब के ऊपर, और इस सीरीज को हम कंटिन्यू करते हुए आज के सेशन में कुछ साइंस के और जीएस के बेहतरीन क्वेश्चंस कराने वाले हैं जो NDA और CDS दोनों ही एग्जाम में बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। तो दोस्तों, आज के सेशन का पहला सवाल है, the twinkling of a star is due to. यह कई बार CDS और NDA के एग्जाम में रिपीट हुआ है, हो सकता है आपके एग्जाम में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाए। तो देखो, स्टार्स के ट्विंकल करने का सबसे बड़ा कारण क्या होता है? हाँ जी, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन होता है, राइट? क्योंकि एयर में अलग-अलग लेवल्स पे अलग-अलग ऑप्टिकल डेंसिटीज होते हैं, ठीक है। तो जो डिफरेंट लेयर्स ऑफ एयर होते हैं वो डिफरेंट ऑप्टिकल मीडियम की तरह काम करते हैं और वहां पे रिफ्रैक्शन का प्रोसेस होता है, ठीक है। रिफ्रैक्शन मतलब क्या होता है? जब रे ऑफ लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है तो उसका पाथ चेंज हो जाता है, ठीक है, और इसी के वजह से ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स का फेनोमेनन देखने को मिलता है। रिफ्रैक्शन आप सबको पता है ना? हाँ जी, when a ray of light travels from one medium to another, it bends its path. इसी फेनोमेनन को हम लोग रिफ्रैक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो उसमें उसका स्पीड भी चेंज हो जाता है और वेवलेंथ भी चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स किसके वजह से होता है? Refraction of atmosphere. तो एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन कहाँ है? ऑप्शन नंबर बी में है। दोस्तों, आइए अगले सवाल की ओर मूव करते हैं, लेकिन उससे पहले कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मैं आप सबको दे देता हूं। पहली जानकारी यह है कि early sunrise and later sunset appear due to atmospheric refraction. Atmospheric refraction के वजह से ही कहीं पे पहले सनराइज दिख जाता है, ठीक है, कहीं पे देर से सनसेट दिखता है। ये जो ब्लू कलर है ना दोस्तों स्काई का, this is also the result of scattering of light by dust particles, ठीक है। Now dispersion of light by water droplet causes rainbow formation. तो rainbow formation, blue colour of the sky, early sunrise and later sunset, ये तीनों के पीछे क्या कारण है आपको समझ में आ गया ना?
एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन अर्ली सनराइज और लेटर सनसेट के पीछे है। Blue colour of the sky के पीछे स्कैटरिंग ऑफ लाइट है डस्ट पार्टिकल्स के द्वारा, और डिस्पर्सन ऑफ लाइट के कारण आपका रेनबो फॉर्मेशन होता है। ठीक है जी, अगला सवाल है which of the following mineral acid is found in human stomach. जो हम इंसान का स्टोमक होता है उसके अंदर में इसमें से कौन सा मिनरल एसिड पाया जाता है? देखो यार, स्टोमक के अंदर में एच सी एल तो होता ही होता है, तो फर्स्ट वाला ऑप्शन तो हंड्रेड परसेंट है। लैक्टिक एसिड, यूरिक एसिड और मिथानोइक एसिड, ये तीनों नहीं होते। ठीक है, तो स्टोमक एक थिक वॉल्ड बैग के जैसा स्ट्रक्चर है, ठीक है, फ्लैट एंड जे के जैसा स्ट्रक्चर है। ठीक है, आ, इसके अंदर में फूड आता है फूड पाइप से, ठीक है, और दूसरे साइड में स्मॉल इंटेस्टाइन में वो चला जाता है। नाउ जो हमारा इनर लाइनिंग है स्टोमक का, वो सिक्रेट करता है म्यूकस, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, और यही हमें चाहिए था। ठीक है जी, और उसके साथ साथ डाइजेस्टिव जूस को भी सेक्रेट करता है। अगले सवाल की ओर मूव करते हैं। ये सवाल अभी AFCAT one two zero two four में भी पूछा गया था। बरमूडा आइलैंड है कहाँ? क्या कैरेबियन सी में है? नहीं। क्या गल्फ ऑफ मैक्सिको में है? बिल्कुल नहीं। क्या मेडिटेरियन सी में है? बिल्कुल नहीं। तो है कहाँ? नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में। ठीक है, बरमूडा ट्रायंगल कहाँ पे लोकेटेड है? सॉरी, बरमूडा आइलैंड कहाँ पे लोकेटेड है? नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में। ठीक है, so basically it is located in the western part of North Atlantic Ocean. Now let me tell you friends, थोड़ा पिक्चर के थ्रू देख लेते हैं। दिस इज बरमूडा एंड इसके बारे में अभी AFCAT one two zero two four का जो एग्जाम हुआ था ना, उसमें भी पूछा गया था आई गेस सोलह तारीख को सेकेंड शिफ्ट में। तो ये CDS और NDA के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके अलावा एक और सवाल है, मणिकरण इन हिमाचल प्रदेश किस चीज़ के लिए फेमस है? मणिकरण हिमाचल प्रदेश का इनमें से किस चीज़ के लिए फेमस है? क्या सोलर एनर्जी पार्क है, क्या जियोथर्मल एनर्जी पार्क है, क्या बायो एनर्जी पार्क है वहां पे, या विंड एनर्जी पार्क है? दोस्तों अगर हम मणिकरण की बात करें जो कि हिमाचल प्रदेश में है, basically it's a geothermal energy site, geothermal energy field, जो कि हरिहर टेम्पल से होकर के आ, कहां तक जाता है? हाँ जी, पार्वती रिवर तक। ठीक है, तो basically it is located in the Parvati valley of the river Parvati, और ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में आता है। कुल्लू मनाली नाम सुना है ना आप लोगों ने? So option B is the absolutely right answer. Manikaran Himachal Pradesh के अंदर में जियोथर्मल एनर्जी का साइट है। अब यार नरेगा से रिलेटेड एक बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन है। दो हज़ार पाँच में।
नरेगा लॉन्च हुआ था, यानी national rural employment guarantee act launch हुआ था। तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? It ensures 175 days of employment. नहीं दोस्त, 100 डेज ऑफ एम्प्लॉयमेंट को इंश्योर करता है रूरल एरियाज में नीडी पर्सन्स के लिए। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट तो गलत हो गया। It gives higher wages to women worker. अरे नहीं भाई, ये कोई पक्षपात नहीं करता, सबको बराबर पैसा देता है। People are generally given both skilled and unskilled job. इसमें कुदारी चलाना होता है भाई, स्किल्ड जॉब नहीं मिलता, कंप्यूटर चलाना नहीं होता है नरेगा में। ये भी गलत हो गया। This is implemented only in rural areas of India. ये बिल्कुल सही है, ये रूरल एरियाज के लिए ही है, वहां पे ये इंप्लीमेंट नहीं होता जहां पे अर्बन पॉपुलेशन हो। ठीक है जी, तो इसको हम लोग Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, अगला सवाल जो कि बहुत ही प्यारा सवाल है, which of the following is not mentioned as the form of emergency in भारतीय संविधान? नेशनल इमरजेंसी आर्टिकल नंबर तीन सौ बावन, ठीक है, स्टेट इमरजेंसी आर्टिकल नंबर तीन सौ छप्पन, फाइनेंशियल इमरजेंसी आर्टिकल नंबर तीन सौ साठ। ये अनअकैडमी की प्लस क्लासेस में मैंने, मैंने आप सबको पढ़ा रखा है। हेल्थ इमरजेंसी कहीं भी नहीं है भारत के संविधान में, तो ये याद रखिएगा दोस्तों। ठीक है, हेल्थ इमरजेंसी नहीं है। अच्छा, ये इमरजेंसी प्रोविजन तीन सौ बावन से तीन सौ साठ में आते हैं। पार्ट कौन से कौन सा आ जाएगा? अठारह। Part eighteen of the constitution of India contains emergency provision. National आपको बता ही दिया, प्रेसिडेंट रूल बता ही दिया, फाइनेंशियल है तीन सौ साठ में। अब एक सवाल मैं आपके लिए छोड़ जाता हूं दोस्तों, सवाल बेहद ही प्यारा है। सवाल कहता है कि which of the following items is not covered under goods and service tax GST. GST, इसमें सबसे पहले जीएसटी कहां पे लगा था? फ्रांस में ना। तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं, cosmetics, medical grade oxygen, jewellery या पेट्रोल। इनमें से कौन से आइटम्स के ऊपर में जीएसटी नहीं लगता है? Cosmetics, medical grade oxygen, jewellery या पेट्रोल। आपके आंसर्स का हमें कमेंट सेक्शन में बेसब्री से इंतजार रहता है। मुझे उम्मीद है आप कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर देंगे। साथियों, अब कुछ जरूरी जानकारी आपके साथ मैं साझा कर देता हूं। अगर आप AFCAT two two zero two four की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आप सबको सजेस्ट करूंगा कि दोस्त एग्जाम को पास कर लेना ही काफ़ी नहीं है, आपको अभी से तैयारी शुरू कर देनी चाहिए और वो भी फुल फ्लो में। इक्कीस तारीख को आपके CDS और NDA के एग्जाम्स खत्म हो रहे हैं। CDS वाले जितने भी एस्पिरेंट्स हैं, मैं आप सबसे उम्मीद करूंगा कि आप ध्रुव टू पॉइंट ओ में ज़रूर ज्वाइन करेंगे। इसमें मेरी जो क्लासेस की टाइमिंग है, maths and reasoning that is that eight A M और जीएस की क्लासेस नाइन पी एम पे हैं। ठीक है, तो एक मॉर्निंग में है, एक इवनिंग में है, मज़ा आ जाएगा। आप, आप इस बैच में पढ़ने के बाद अच्छे रैंक भी सिक्योर कर सकते हैं अगर आप उस तरीके से रिवीजन और प्रैक्टिस करते हैं। ग्यारह अप्रैल से ये बैच स्टार्ट हुई है।
सा, साथ ही साथ nda 2 के लिए आपको रणभूमि में ज्वाइन करनी चाहिए और cds 2 के लिए योद्धा बैच में ज्वाइन करनी चाहिए। इसमें इंडिया के टॉप के एजुकेटर्स पढ़ा रहे हैं, जैसे Muktak sir, Vishal sir, Akhil sir, Dheeraj sir और Neetu ma'am. These are the legend educators जिनसे आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए। साथियों, वहीं VEER 2.1 की बात करें तो ये CAPF के लिए बैचेज हैं जो कि 4 अप्रैल से स्टार्ट हुई हैं। इसमें Prashant sir, Vishal sir, Siddhant sir और संदीप सर पढ़ा रहे हैं। वहीं 50 डेज का हार्ड चैलेंज भी चल रहा है cds और nda एस्पिरेंट्स के लिए। 3700 की क्लासेस है जो कि बिल्कुल फ्री प्रोवाइड की जा रही हैं। डिस्क्रिप्शन में इन सारी क्लासेस का लिंक है, इसकी पीडीएफ की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। पिछले 5 महीने के करंट अफेयर्स को आप बाइलिंगुअल यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में डाउनलोड कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से। दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर साझा करें और आप हमें सोशल मीडिया पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।